हेलो स्टूडेंट्स, अपने 12th RBSE Biology का चैप्टर नंबर सेवन कर रहे थे वाष्पोत्सर्जन Transpiration, जिसमें अपने लास्ट वीडियो में दो थ्योरीज कर ली थी जो स्टोमेटा के ओपन एंड क्लोज से रिलेटेड थी, जिसमें अपने पहली जो थ्योरी पढ़ी थी स्टार्च शुगर हाइपोथेसिस और सेकंड जो पढ़ी थी स्टीवार्ड हाइपोथेसिस। अब स्टोमेटल मूवमेंट से रिलेटेड तीसरी अपने पास जो थ्योरी है वो है सक्रिय पोटेशियम आयन स्थानांतरण सिद्धांत। ये स्टोमेटल मूवमेंट के लिए दी गई बेस्ट थ्योरी है, सर्वमान्य सिद्धांत है ये। इसको K plus ion transfer theory भी बोलते हैं। सबसे पहले इस थ्योरी का प्रतिपादन जो किया था वो दो साइंटिस्ट थे जापान के। उन्होंने 1959 में, नाम था इमामुरा एंड फ्यूजिनो, इन दोनों ने इस थ्योरी का प्रतिपादन किया था। लेकिन इस थ्योरी का जो अपने वर्तमान स्वरूप देखते हैं, जो विस्तृत रूप प्रदान किया इस थ्योरी को, वो दिया था लेविट ने 1974 में। इसलिए इस थ्योरी का जो श्रेय है वो लेविट को ही दिया जाता है। अब इस थ्योरी को समझने से पहले मैं आपको बता दूं कि इसमें भी जैसे अपने पिछली थ्योरी में पढ़ा था कि दिन के समय क्या होता है पत्तियों की गार्ड सेल्स में और उनकी सहायक कोशिकाओं में, रात्रि के समय कौन-कौन सी प्रक्रियाएं होती हैं, तो इसी प्रकार इस थ्योरी में भी अपने दिन के समय और रात्रि के समय दो तरीके से इसको बांटकर पढ़ेंगे। अब सबसे पहले यहाँ पर मैं आपको ये दिखाना चाहता हूँ कि मैंने ऊपर ये गार्ड सेल्स लिखा हुआ है, इधर ये मैंने सहायक कोशिकाएँ लिखा हुआ है। तो गार्ड सेल्स में जो प्रोसेस होंगे वो इधर पढ़ाए जाएंगे आपको, जो सब्सिडियरी सेल्स में या सहायक कोशिकाओं में होंगे वो इधर लिखे जाएंगे। ओके, फिर अपने जानते हैं कि प्लांट सेल्स में जो संग्रहित भोजन होता है वो स्टार्च के रूप में संग्रहित होता है। ये थ्योरी ये कहती है कि गार्ड सेल्स में जो स्टार्च है वो दिन के समय, देखो अपने जो पढ़ना है अपने को बुक में या अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग, वो सीधा ये पढ़ना है कि स्टार्च दिन में मैलिक अम्ल में चेंज हो जाता है, मैलिक अम्ल में कन्वर्ट हो जाता है जो संग्रहित भोजन स्टार्च के रूप में पाया जाता है। अगर देखा जाए कि मैलिक अम्ल में कन्वर्ट कैसे हुआ तो मैं आपको थोड़ा बता देता हूँ, लेकिन अपने को ये ना ही तो याद करना है ना ही आपको लिखना है, क्योंकि ये फिर ज़्यादा बड़ा हो जाएगा। तो अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग, अपनी बुक के अकॉर्डिंग ये नहीं है, ना ही अपनी बुक में ये दिया हुआ है। एक्चुअल में क्या होता है कि स्टार्च जो होता है ये दिन के समय ग्लाइकोलाइसिस प्रोसेस के थ्रू किस में कन्वर्ट हो जाता है, पीईपी, फॉस्फोइनॉल पाइरुवेट में बदलता है। पहले ये ये फॉस्फोइनॉल पाइरुवेट जो है ये तीन कार्बन का मॉलिक्यूल होता है, सब्सटेंस होता है। फॉस्फोइनॉल पाइरुवेट जो है ये कार्बन डाइऑक्साइड को ग्रहण करके ऑक्जेलो एसिटिक एसिड में बदलता है, ओ ए ए, और ये ऑक्जेलो एसिटिक अम्ल आगे चलकर बनाता है मैलिक अम्ल। अब मैलिक अम्ल के प्रोसेस की क्रिया तो ये है कि स्टार्च से पहले पीईपी बना, फिर वो पेप्को एंजाइम की प्रेजेंस में ऑक्जेलो एसिटिक अम्ल बनाएगा और ऑक्जेलो एसिटिक अम्ल से मैलिक एसिड की फॉर्मेशन होती है।
लेकिन अपने को ये यहाँ नहीं याद करना, ये अपने आगे एक चैप्टर आएगा उसमें अपने थोड़ा देखेंगे इसको। स्टार्च जो है अपने यहाँ सीधा याद रखना है आपको कि दिन के समय स्टार्च जो है वो किस में कन्वर्ट हो जाता है, मैलिक अम्ल में कन्वर्ट हो जाता है। और ये मैलिक अम्ल सूर्य की किरणों के प्रभाव के कारण टूट जाता है किस किस में, मैलेट आयन में और हाइड्रोजन आयन में। ये मैलिक अम्ल सूर्य की रोशनी के प्रभाव में malate ion plus H plus ions में क्या हो जाता है, टूट जाता है। अब ये H प्लस आयन जो हैं यहाँ से बहिर्गमन कर जाते हैं कौन सी कोशिकाओं में, सहायक कोशिकाओं में। अब क्यों किया ये भी अपने रीजन बताएंगे अभी आगे। और जो सहायक कोशिकाएं होते हैं उनसे K प्लस आयन जो हैं वो इन्फ्लक्स कर जाते हैं कौन सी कोशिकाओं में, गार्ड कोशिकाओं में। H प्लस आयन जो बने थे वो तो कहाँ चले गए, सहायक कोशिकाओं में। और K प्लस आयन जो सहायक कोशिकाओं में पड़े थे वो गति करके कहाँ जाते हैं, गार्ड कोशिकाओं में। अब K प्लस व H प्लस आयनों का इस प्लाज्मा मेम्ब्रेन के आर पर जाना जो है ये एक एक्टिव प्रोसेस है। एक्टिव प्रोसेस मतलब यहाँ पर एटीपी जो है इस काम के लिए क्या की जाती है, खर्च की जाती है। और एटीपी क्योंकि आप गार्ड सेल्स में पढ़ रहे हो, ये जो हो रहा है कोशिका है तो उसमें साइटोप्लाज्म होगा, साइटोप्लाज्म है तो उसमें कोशिका द्रव्य होगा, सॉरी कोशिका द्रव्य में ग्लाइकोलाइसिस चलेगा जिसमें एटीपी का निर्माण होता रहता है। तो उस एटीपी का यूज करके यहाँ पर जो H प्लस आयन है वो यहाँ से इफ्लक्स कर जाते हैं और K प्लस आयन जो है उनका इन्फ्लक्स हो जाता है। अब आपके पास गार्ड सेल्स में क्या क्या पड़ा है, मैलेट आयन पड़े हैं और कौन से आयन पड़े हैं, पोटेशियम आयन पड़े हैं। ये दोनों आपस में मिलकर एक सब्सटेंस की फॉर्मेशन करते हैं जिसका नाम है, कंपाउंड की फॉर्मेशन करते हैं जिसका नाम है पोटेशियम मैलेट। क्योंकि मैलेट आयन थे और पोटेशियम आयन थे तो दोनों मिले तो क्या बना, पोटेशियम मैलेट। ये पोटेशियम मैलेट जो है ये जल में विलय होता है, जल में घुलनशील होता है। तो गार्ड कोशिकाओं के पास, द्वार कोशिकाओं के पास जो जल होगा, विलायक होगा, उसमें ये पोटेशियम मैलेट जो है क्या हो जाएगा, विलय हो जाएगा। विलय होने के कारण गार्ड कोशिकाओं में जो विलयन बना अब उसकी सांद्रता जो है, परासरण सांद्रता, वो ज़्यादा हो जाएगी। और ज़्यादा होने का मतलब है, मतलब यहाँ वहाँ पर क्या हो गया, ओपी जो है, ऑस्मोटिक प्रेशर जो है वो भी क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। और जैसे ही ओपी इंक्रीज हुआ यहाँ पर, और आप ये जानते हैं कि विलायक के अणु कम सांद्रता से अधिक सांद्रता की ओर गति करते हैं। यहाँ पर जो सहायक कोशिकाएं हैं वहाँ की सांद्रता इसके कंपैरिजन में क्या है, कम है, जिसके कारण सहायक कोशिकाओं से जल के अणु जो हैं वो गार्ड कोशिकाओं में आ जाते हैं, गार्ड सेल्स में प्रवेश कर जाते हैं। इस प्रक्रिया को आप क्या बोलते हो, अंतःपरासरण, एंडोस्मोसिस। और एंडोस्मोसिस जब होता है तो अपने जानते हैं कि कोशिका में जब रक्त रस आएगा या आप जिसको बोलते हैं विलायक के अणु आएंगे, तो उससे कोशिका क्या होगी, फूलेगी, टर्जिड स्टेज में जाएगी। और कोशिका के फूलने से जो उसकी कोशिका झिल्ली है वो कोशिका भित्ति पर दबाव डालती है, और इस प्रेशर को क्या बोलता था अपने, टीपी, टर्जर प्रेशर। तो एंडोस्मोस एंडोस्मोसिस हुआ तो टर्जर प्रेशर इंक्रीज होता है, जिससे गार्ड सेल्स जो हैं वो क्या हो गई, टर्जिड हो गई, सफ़ेद हो गई, और सफ़ेद होने के कारण जो स्टोमेटा है वो ओपन हो जाते हैं। ये प्रक्रिया जो है ये दिन के समय होती है। एक बार फिर से इसको शॉर्ट में देख लें कि दिन के समय क्या हुआ, स्टार्च जो है गार्ड सेल्स में वो कन्वर्ट हुआ मैलिक अम्ल में, मैलिक अम्ल ब्रेकडाउन हुआ malate plus H plus ion में, H plus ion efflux के थ्रू सब्सिडरी सेल्स में सहायक कोशिकाओं में चले गए, वहाँ से K plus आयन इनफ्लक्स के थ्रू गार्ड सेल्स में आए। ये मेलेट व पोटेशियम आयन आपस में मिले, क्या बनाया, पोटेशियम मैलेट की फॉर्मेशन की, जो जल में क्या था, विलय था। विलय होने के कारण परासरण सांद्रता बढ़ी, ओपी इंक्रीज हुआ, जिसके कारण इन सहायक कोशिकाओं से विलायक के अणु अंतः परासरण द्वारा किसमें आ गए, गार्ड सेल्स में आ गए, जिससे वहाँ पर क्या इंक्रीज हुआ, टर्जर प्रेशर। और इसके इंक्रीज होने का मतलब है गार्ड सेल्स क्या हो गई है, टर्जिड या सफ़ेद हो गई है, और सफ़ेद होने से आपको पता है कि स्टोमेटा जो है वो खुल जाते हैं। ये अपने अंदर की संरचना में आपको बताया था। फिर इधर नोट लिखा हुआ है कि के प्लस व एच प्लस आयनों का झिल्ली के आर पार जाना, जो पीएम मतलब प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ये एक एक्टिव प्रोसेस है और इसके लिए क्या खर्च होती है, एटीपी खर्च होती है। अब देखते हैं रात्रि के समय ये बंद कैसे होते हैं। इधर भी आपको वही चीज़ें पढ़नी है, इधर गार्ड सेल्स लिखा हुआ है, इधर सहायक कोशिकाएं लिखा हुआ है। रात्रि के समय क्योंकि प्रकाश संश्लेषण बंद हो जाता है तो CO2 जो है वो गार्ड सेल्स में उसकी सांद्रता जो है वो बढ़ जाती है। अब CO2 की सांद्रता बढ़ने के कारण दो काम होते हैं। पहला काम, यहाँ पर एक हार्मोन एक्टिव होता है जिसका नाम है एब्सिसिक अम्ल हार्मोन, ABA। ये अपने हार्मोनल वाले चैप्टर में भी पढ़ेंगे। सेकंड काम क्या होता है कि जो पोटेशियम मैलेट बना था वो फिर से टूट जाएगा, क्योंकि सूर्य के प्रकाश का अभाव हो चुका है, तो ये टूट जाता है किसके अंदर, पोटेशियम एंड मैलेट के अंदर। यहाँ से पोटेशियम आयन जो है ये चले जाएंगे किधर, सहायक कोशिकाओं में, और जो H प्लस आयन गए थे वो वापस किस में आ जाएंगे, गार्ड कोशिकाओं में। अब यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट चीज़ है कि इस काम के लिए एटीपी खर्च नहीं की जाती, ये एक निष्क्रिय प्रक्रिया है। दिन के समय वो एटीपी खर्च हो रही थी, वहाँ पर एक्टिव प्रोसेस था। ये जो प्रक्रिया हो रही है ये इनएक्टिव प्रोसेस है, पैसिव प्रोसेस है।
तो फिर ये आयन क्यों बाहर गए और क्यों अंदर आए? ये जो हार्मोन बना है जिसका नाम है क्या, एब्सिसिक अम्ल हार्मोन एबीए, ये क्या काम करता है? ये जब इसका निर्माण हो जाता है रात्रि के समय तो ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो है किस किस के बीच, गार्ड सेल्स और सहायक कोशिकाओं के बीच, ये के प्लस आयनों की पारगम्यता तो बढ़ा देता है गार्ड सेल्स से किधर की ओर, सहायक कोशिकाओं की ओर, और H प्लस आयनों की पारगम्यता बढ़ा देता है किधर से, सहायक कोशिकाओं से गार्ड सेल्स की ओर। और इसी कारण जो के प्लस आयन है वो बाहर चले जाते हैं और H प्लस आयन कहाँ जाते हैं, अंदर। क्योंकि अब के प्लस आयन तो बाहर चले गए तो अब आपके पास गार्ड सेल्स में क्या क्या है, मैलेट पड़ा है और H प्लस आयन पड़ा है। ये वापस से मिलकर क्या बनाएंगे, मैलिक अम्ल, जो जल में क्या होता है, अविलेय। जल में अविलय होगा तो सांद्रता क्या होगी, डिक्रीज, ऑस्मोटिक प्रेशर क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। और ये मैंने जो बता, बात बताई आर पर जाना अक्रिया क्रिया है, इसके ए बी हार्मोन द्वारा झिल्ली की पारगम्यता बदलने से होता है, तो ये हमने लिख दिया, ठीक है। तो मैलिक अम्ल अविलय है तो ओपी जो है वो डिक्रीज हो जाएगा। ओपी के डिक्रीज होने से कौन सा प्रोसेस होगा, एक्सोस्मोसिस, बहिःप्रासरण, यानी कि यहाँ से जो विलायक के अणु हैं वो गति करके किधर चले जाएंगे, दूसरी ओर चले जाएंगे सहायक कोशिकाओं में, जिससे टीपी भी क्या हो जाएगा, डिक्रीज। सेल कैसी हो जाएगी, स्लथ या फ्लैसिड हो जाएगी। और फ्लैसिड जब सेल होती है तो आपको पता है स्टोमेटा जो है वो क्या हो जाते हैं, बंद हो जाते हैं। तो ये रात्रि के समय होने वाली प्रक्रिया है। और ये थ्योरी जो है के प्लस आयन थ्योरी, वो सर्वमान्य सिद्धांत है स्टोमेटल मूवमेंट के लिए। ओके स्टूडेंट, नेक्स्ट अपना जो अब टॉपिक है इसमें वो है वाष्पोत्सर्जन को प्रभावित करने वाले कारक, factors affecting transpiration. देखो वाष्पोत्सर्जन को दो तरह के कारक प्रभावित करते हैं, एक है बाह्य कारक और दूसरा है आंतरिक कारक। तो सबसे पहले अपने बाह्य कारकों के बारे में डिस्कस करेंगे, उसके बाद जो है वो इंटरनल फैक्टर या आंतरिक कारकों के बारे में देखेंगे। बाह्य कारक जो मुख्यतः हैं वो इन्वायरमेंटल हैं, वातावरणीय कारक हैं, जिसमें पहला जो आता है वो है लाइट। <clears throat> सॉरी, लाइट जो है वो वाष्पोत्सर्जन को डायरेक्टली और इनडायरेक्टली दोनों तरीके से प्रभावित करता है। देखो डायरेक्टली तो कैसे करेगा, प्रकाश की उपस्थिति में अपने अभी देख के आए हैं कि रंध्र जो है वो खुलते हैं, सभी थ्योरी ये कहती है, उसका क्या कारण है वो अपने थ्योरी में पढ़ चुके हैं। तो ये प्रत्यक्ष रूप से जब रंध्र खुलेंगे तो वाष्पोत्सर्जन होगा। अप्रत्यक्ष रूप से आपको पता है जब प्रकाश ज़्यादा होगा तो तापमान बढ़ेगा और तापमान बढ़ने के कारण भी वाष्पोत्सर्जन जो है वो ज़्यादा होता है, ये अपने आगे एक पॉइंट में देखेंगे। तो ये प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष दोनों विधियों द्वारा जो है प्रकाश वाष्पोत्सर्जन की दर को प्रभावित करता है।
सेकंड जो है वायु, वाइंड। तो वायु जो है वो किस तरह से प्रभाव डालती है? देखो, जब तेज एयर चल रही होगी, तेज वायु चल रही होगी, तो वो पत्ती के आसपास जो नम वायु होती है वाष्पोत्सर्जन होने के कारण उसको वो हटा देती है वहाँ से, जिसके कारण शुष्क वायु जो हल्की होती है ऊपर से वो नीचे पत्ती की सतह पर आती है, जिसके कारण वाष्पोत्सर्जन की जो गति है, दर जो है वो क्या हो जाती है, इंक्रीज हो जाती है। उसके बाद तीसरा जो फैक्टर है वातावरणीय या बाह्य कारक जिसको बोल रहे हैं अपने, वो है मिट्टी में प्राप्य जल की मात्रा, अवेलेबल सॉइल वाटर। देखो, अगर पानी की मात्रा जो मिट्टी में ज़्यादा होगी, ज़्यादा उपलब्ध होगा पादपों को, तो वाष्पोत्सर्जन की दर भी जो क्या होगी, ज़्यादा होगी। अगर प्लांट के पास पानी की अवशोषण की कमी हो रही है, मिट्टी के पास पानी प्लांट अवशोषित ही नहीं कर पा रहे, तो वाष्पोत्सर्जन भी उस दर उससे क्या हो जाती है, कम हो जाती है। तो ये अवेलेबल सॉइल वाटर पर भी डिपेंड करता है। नेक्स्ट अपने टेम्परेचर बताया था अभी कि टेम्परेचर जैसे ही बढ़ेगा तो वायुमंडल की जो आपेक्षिक आर्द्रता होती है वो क्या हो जाती है, कम हो जाती है, और आर्द्रता कम हो जाएगी तो वाष्पोत्सर्जन की दर जो है वो क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। तो ताप तापमान बढ़ने से भी Transpiration की दर जो है वो क्या होती है, इंक्रीज होती है। तो ये चार बाह्य कारक थे। सेकंड अब अपने देख रहे हैं आंतरिक कारक, इंटरनल फैक्टर्स। इंटरनल फैक्टर्स में सबसे पहला जो कारक आता है वो आता है पत्ती की संरचना। देखो, पत्ती की संरचना में क्या हो सकता है कि जैसे अपने बात करें कि उनमें रंध्रों की स्थिति कैसी है, ऊपरी सतह पर ज़्यादा पाए जाते हैं, निचली सतह पर ज़्यादा पाए जाते हैं, तो ये बात आ जाएगी इसमें, वही आगे भी आएगा रंध्रों वाली जो कंडीशन है। सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि जो मरुद्भिद पादप हैं, जिनमें अपने देखते हैं कि ऊपर जो है एपिडर्मिस के ऊपर क्यूटिकल की एक परत पाई जाती है। मरुद्भिद पादपों में कुछ ये भी अनुकूलन होते हैं कि उनके रंध्र जो हैं वो नीचे थोड़े धसे हुए होते हैं, जिनके कारण वाष्पोत्सर्जन को क्या किया जा सके, कम किया जा सके। तो ये जो कारक हैं वो प्रभावित करते हैं वाष्पोत्सर्जन की दर को। देखिए, वाष्पोत्सर्जन की दर पत्ती की संरचना से प्रभावित होती है। शुष्क जलवायु में उगने वाले पौधों की पत्तियों की बाह्य त्वचा क्यूटिकल, वैक्स या रोमों से ढकी होती है। रंध्र जो है वो धसे हुए पाए जाते हैं उनमें। ये लक्षण वाष्पोत्सर्जन की दर को क्या करते हैं, कम। उसके बाद जो रंध्रों की बात बताई कि पत्ती के प्रति इकाई क्षेत्र में रंध्रों की संख्या यानी उनकी फ्रिक्वेंसी कितनी है, कि प्रति इकाई जो क्षेत्र है उसका सेंटीमीटर में ले रहे हो आप, उसमें कितने रंध्र हैं। अगर ज़्यादा रंध्र होंगे तो वाष्पोत्सर्जन ज़्यादा होगा, अगर कम होंगे तो वाष्पोत्सर्जन कम होगा। तो ये पहला फैक्टर है। सेकंड जो है वो है मूल प्रारो प्ररो अनुपात, रूट शूट रेशो। देखो, अगर जैसे जैसे आप रूट शूट रेशो को बढ़ाते जाओगे, मान लो रूट और शूट के बीच एक अनुपात तीन का अनुपात है, अगर आप इसको बढ़ा रहे हो, एक अनुपात चार कर रहे हो, एक अनुपात पाँच कर रहे हो, तो इसका मतलब आप स्टेम को जो है ऊपर वाले पार्ट को बढ़ा रहे हो। और ऊपर वाले पार्ट को बढ़ाओगे तो उस पर जो लीव्स की संख्या है, स्टोमेटल की जो नंबरिंग है वो भी क्या होगी, इंक्रीज होगी। और इंक्रीज होने के कारण जो वाष्पोत्सर्जन की दर भी जो है वो क्या करती है, वृद्धि होती है वाष्पोत्सर्जन की दर में भी। तो मूल प्ररो अनुपात जो है वो वाष्प, वाष्पोत्सर्जन की दर के समानुपाती होता है। जैसे जैसे आप उस अनुपात को बढ़ाओगे तो वैसे वैसे वाष्पोत्सर्जन की दर भी जो है वो क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। थर्ड वन अपने पास जो फैक्टर आता है वो आता है लीफ ओरिएंटेशन, पत्ती का दिक विन्यास। देखो दिक विन्यास ये कहता है कि मान लो ये सूर्य है इधर और यहाँ पर कोई प्लांट है, ये कहता है कि अगर ये पत्ती की जो दिक विन्यास ओरिएंटेशन जो उसकी स्थिति है वास्तव में जो आपतित किरण है सूर्य से किरणें आ रही हैं, अगर ये उसके समांतर ही हैं किरणों के, कि वो पत्ती ऐसे समांतर ही पड़ी है, यानी जैसे किरणें आ रही हैं वैसी पत्ती पड़ी है इस प्रकार, तो इसके कारण जो वाष्पोत्सर्जन की दर है वो क्या होगी, कम होगी, क्योंकि पत्ती पर सूर्य की किरणों का प्रभाव कम पड़ेगा, उसका तापमान वो कम सहन करेंगी, तो इस कारण वाष्पोत्सर्जन की दर जो है वो कम रहेगी। लेकिन अगर सूर्य से आने वाली किरणों के प्रति ये पत्ती जो है वो 90 डिग्री के कोण पर होगी, के समांतर ना होकर क्या होगी, समकोण पर होगी, तो फिर ये सूर्य की किरणों का प्रभाव बिल्कुल प्रत्यक्ष रूप से इन पर पड़ेगा, जिसके कारण वाष्पोत्सर्जन की दर जो है वो क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। तो समांतर होने से कम होती है और समकोण पर होने से क्या होती है, बढ़ जाती है। यही इसमें लिखा हुआ है। पत्तियों का दिक विन्यास आपतित किरण के समकोण पर हो तो सूर्य की किरणों का सबसे अधिक प्रभाव होता है, दर अधिक होगी। यदि समांतर हो तो वाष्पोत्सर्जन दर कम होती है। ओके स्टूडेंट्स, ये थे अपने जो factor affecting transpiration थे। उसके बाद अपने इसमें नेक्स्ट जो टॉपिक आता है वो आता है वाष्पोत्सर्जन का महत्व, Singnificance of Transpiration. देखो वैसे तो Transpiration जो है इसको एक एसेंशियल एविल माना जा माना गया है। स्टीवार्ड ने कहा था कि transpiration is an essential evil, लाभ आवश्यक बुराई है ये एक तरह से। लेकिन पौधों के लिए ये जो है लाभदायक भी है कुछ स्थितियों में, हानिकारक तो है ही है क्योंकि पादपों में जल की जो इससे हानि होती है। अब इसके लाभ क्या क्या हैं वो देखिए, तो आवश्यक क्यों कहा गया इसको। आपने एक पिछले चैप्टर में जो वीडियो थी उसमें अपने एक थ्योरी पढ़ी थी, Transpiration पुल थ्योरी, वाष्पोत्सर्जन अपकर्षण सिद्धांत। क्योंकि अगर पत्तियों से जल जो है वो उसकी हानि नहीं होगी, वाष्पोत्सर्जन नहीं होगा, तो वहाँ जो तनाव उत्पन्न हुआ था वो तनाव नहीं उत्पन्न होगा, जिसके कारण जो वाटर स्ट्रैंड था वो ऊपर की ओर नहीं खींचेगा, ऊपर की ओर नहीं खींचेगा तो जो एसेंट ऑफ सेप था, रसारोहण था, वो प्रक्रिया संपन्न नहीं हो पाएगी। तो पौधों में रसारोहण जो है, एसेंट ऑफ सेप जो है, वो वाष्पोत्सर्जन अपकर्ष पर निर्भर करता है। सेकंड जो है, पौधों में वाष्पोत्सर्जन द्वारा ही खनिज लवणों व जल का अवशोषण भी होता है और स्थानांतरण भी होता है। ये भी अपने पिछले चैप्टर जल का अवशोषण व रसारोहण में पढ़ चुके हैं। उसके बाद वाष्पोत्सर्जन जो है वो पत्ती के तापमान को भी कम रखता है, यानी उनके टिश्यू को बर्न होने से क्या करता है, बचाता है। जैसे अपने को जब पसीना आता है तो अपना शरीर जो है वो ठंडक महसूस करता है, उसी प्रकार जो है उसके तापमान पत्तियों को भी जो वाष्पोत्सर्जन की क्रिया है वो उसको कम रखती है।
और पादप के पास जो एक्स्ट्रा जल जल है उसकी मात्रा जो है, यानी कोशिकाओं का आकार सही बना रहा है, उनके कोशिका द्रव्य का जो कोशिकाओं की जो आकृति है वो सही बनी रहे, तो जो अतिरिक्त जल की मात्रा है उसको ये वाष्पोत्सर्जन क्या करता है, बाहर निकालता है। तो ये इसके लाभ हैं वाष्पोत्सर्जन के पौधों के लिए। ओके, नेक्स्ट जो अपना इसमें टॉपिक है वो है बिंदु स्राव, Guttation बोलते हैं इसको। आपने सुबह घास के ऊपर देखा होगा, ये गर्मियों में भी दिखता है, सर्दियों में तो मोस्टली ओस वगैरह भी पड़ती है और वैसे भी ये होता है। तो पत्तियों के जो मार्जिन्स होते हैं, उनके किनारे जो होते हैं, उन पर जल का छोटी-छोटी बूंदों के रूप में आपको ये जल की बूंदें दिखाई देती हैं। इस प्रक्रिया को कहा जाता है बिंदु स्राव। पत्तियों के मार्जिन से जल का छोटी-छोटी बूंदों के रूप में निकलना बिंदु स्राव कहलाता है। ये आलू, अरवी, ब्रायोफिलम घासों में तो मोस्टली ये देखने को मिलता है। इनकी पौधों की पत्तियों में सुबह सुबह बिंदु स्राव जो है वो स्पष्ट दिखाई देता है। तो ये तो इसकी डेफिनेशन हुई। ये नीचे एक डायग्राम बना हुआ है, इसमें ये पत्तियों के किनारे हैं, इनसे ये जल की बूंदें पड़ी हुई है। तो ये अपना डायग्राम ड्रॉ नहीं करना आपको, ये वाला डायग्राम आपको ड्रॉ नहीं करना, ये सिर्फ देखने के लिए है कि ये पत्तियों के किनारों से जो जल है वो बिंदु स्राव हो रहा है। ये वाला डायग्राम आगे वाला जो है <clears throat> ये अपने लिए इम्पोर्टेंट है, ये बनाना है अपने को। देखिए ये जो जल बाहर निकल रहा है बिंदु स्राव के रूप में, ये वास्तव में निकला क्यों? ये कहता है कि पत्तियों के जो किनारे होते हैं, क्योंकि पत्तियों के चाहे किनारे हैं चाहे कोई भी सतह ऊपर जो एपिडर्मिस पाई जाती है, तो पत्तियों के किनारों पर छोटे-छोटे रंध्र पाए जाते हैं, बिल्कुल उनके किनारों के अंतिम स्थान पर। उन रंध्रों को कहा जाता है जल रंध्र, और ये जल रंध्र जिस छिद्र के द्वारा बाहर खुलेंगे उसको कहा जाता है जल छिद्र या वाटर पोर। फिर से सुनिए, पत्तियों के जो किनारे हैं यानी कि उनकी जो एपिडर्मिस होगी, ये वाली बाहर वाली जो त्वचा होगी, उन पर छोटे-छोटे रंध्र पाए जाते हैं, उन रंध्रों को जल रंध्र कहा जाता है। देखिए यहाँ पर ये ध्यान रखना कि वो ये स्टोमेटा जो पीछे आप पढ़ के हुए उनसे पूरी तरह अलग है, क्योंकि इनकी जो गार्ड कोशिकाएं होती हैं आसपास की सहायक कोशिकाएं, वो इनएक्टिव होती हैं, तो ये कभी भी खुलते बंद नहीं होते। ऐसे नहीं कि खुल गए बंद हो गए, दिन के समय खुल गए रात्रि के समय बंद हो गए, ये हमेशा क्या रहते हैं, ये हमेशा खुले रहते हैं। एक बात तो ये ध्यान रखना कि जल रंध्र जो है वो हमेशा खुले रहते हैं। अब इन जल रंध्रों का जो ऊपरी छिद्र है उसको कहा जाता है, आपने उसको कहा जाता है वाटर पोर या जल छिद्र। अब रात्रि के समय ऐसा क्या हुआ कि इनसे जो जल है वो बाहर निकलता है? आप सभी जानते हैं कि रात्रि के समय वाष्पोत्सर्जन जो है वो क्या हो जाता है, बंद हो जाता है, क्योंकि जो छिद्र रंध्र थे स्टोमेटा वो क्या हो जाते हैं, बंद हो जाते हैं।
तो इस समय रात्रि के समय जो पादप जल का अवशोषण करते हैं, और रात्रि के समय पादप जल का अवशोषण क्यों करते हैं, ये अपने पीछे एक पढ़ा था मूल दाब का सिद्धांत, जिसमें अपने देखा था कि एटीपी का जो खर्च करके जिसका मूल में श्वसनशील कोशिकाएँ थी जिन्होंने एटीपी का निर्माण किया था, वो खर्च करके जो जल है वो जाइलम की वाहिकाओं में पहुंचता है, तो यहाँ से वो मूल दाब उत्पन्न होता है जिसके कारण जल का अवशोषण किया जाता है। ये अपने पीछे एक चैप्टर जो था जल का अवशोषण वाले में देख चुके हैं। तो मूल दाब के कारण जो जल या पादप ने अवशोषित किया, उस जल की मात्रा को, उस अतिरिक्त जल की मात्रा को बाहर निकालने के लिए यहाँ से जो है जल रंध्रों द्वारा जल बिंदु स्राव के रूप में बाहर निकलता है। अब इन जो आपने को मैंने बताया कि ये जल रंध्र पाए जाते हैं, जल रंध्र के नीचे विशेष प्रकार की पैरेन्काइमा की बनी हुई, मृदुतक की बनी हुई ये जो आपको दिखाई दे रही हैं कोशिकाएं पाई जाती हैं। इन कोशिकाओं के ग्रुप को कहा जाता है एपिथेम। ये एपिथेम नीचे जुड़ी होती हैं किनसे? जाइलम की वाहिनिकाओं से। देखिए ये जो है ये जाइलम की वाहिनिकाएं हैं। ये जाइलम की वाहिनिकाएं जो है ये किससे जुड़ी हुई है आगे? एपिथेम टिश्यू की कोशिकाओं से जुड़ी हुई है। और मूल दाब के कारण जैसे जल जाइलम की वाहिकाओं और वाहिनिकाओं में आता है तो ये जल जो है वो किसको स्थानांतरित कर देती है? अतिरिक्त जल जो है वो एपिथेम को। और एपिथेम से ऊपर ही प्रेजेंट होता है कौन? जल रंध्र। और जल छिद्र के द्वारा जल जो है छोटी छोटी बूंदों के रूप में जो है वो क्या चला जाता है? बाहर चला जाता है। और इस प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? बिंदु स्राव कहा जाता है। ये अपने आप देखिए थ्योरी में आपको लिखा हुआ मिलेगा। ये डायग्राम अपने को ड्रॉ करना है। देखिए जल की यह हानि पत्ती की शिराओं के जो अंत हैं, वेन एंडिंग जो है, वहाँ पर छोटे छोटे छिद्रों द्वारा होती है, जिनको जल रंध्र हाइड्रोथोट्स कहते हैं। प्रत्येक जल रंध्र के शीर्ष पर एक छिद्र होता है जिसको जल छिद्र कहते हैं। इस छिद्र के चारों ओर स्थित कोशिकाओं में कोई गति नहीं होती, यानी कि इसमें ये नहीं कि दिन के समय खुलेंगे रात्रि के समय बंद होंगे, ये हमेशा खुले रहते हैं। जल रंध्र से अंदर की ओर नीचे की ओर एक मृदु तक पेरेन्काइमा कोशिकाओं का समूह होता है जिसको क्या बोलते हैं? एपिथेम। और ये एपिथेम का संपर्क जो है वो पत्ती की शिराओं की जाइलम वाहिकाओं वाहिनिकाओं से होता है। तो यही जो बातें बताई आपको ये यहाँ याद रहनी चाहिए। उसके बाद यहाँ पर ये ऐसा हुआ क्यों, तो वो भी देख लीजिए। जड़ द्वारा जल का अवशोषण अधिक पर वाष्पोत्सर्जन कम, क्योंकि रात्रि के समय वाष्पोत्सर्जन क्या होता है? कम। इसके कारण जाइलम की वाहिकाओं में मूल दाब उत्पन्न होता है, जिससे जल जो है वो जाइलम वाहिकाओं से निकलकर एपिथेम की कोशिकाओं में चला जाता है और इन कोशिकाओं के तृप्त होने पर जल जल छिद्रों से बूंदों के रूप में बाहर आ जाता है। अतः बिंदु स्राव का कारण जो है वो कौन सा दाब है? मूल दाब है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है अपने लिए। बिंदु स्राव का कारण क्या है? रूट प्रेशर है, जो जाइलम की वाहिकाओं वाहिनिकाओं में उत्पन्न होता है। ओके, अब बिंदु स्राव से जो जल निकलेगा वो शुद्ध जल नहीं होता।
उसमें कुछ कार्बनिक व अकार्बनिक लवण जो हैं वो घुले हुए होते हैं, यानी कि थोड़ा नमकीन टाइप लगेगा अपने को जब अपने टेस्ट करेंगे उसको, तो वो शुद्ध जल नहीं होता। अगला जो अपना टॉपिक है वो है रसस्राव या Bleeding. तो Bleeding क्या होती है कि पौधे के कटे या क्षतिग्रस्त भाग से रस का बाहर आना क्या कहलाता है? रसस्राव कहलाता है। ये इसका कारण भी क्या है? मूल दाब है। पौधों की जाइलम वाहिकाओं से जो रस है वो मूल दाब के कारण धनात्मक तनाव में रहता है। जाइलम वाहिकाओं के कटने अथवा क्षतिग्रस्त होने से इसका रिसाव रिसाव बाहर आने लगता है। रबर के वृक्ष से इस प्रकार के रिसाव को क्या बोलते हैं? लेटेक्स बोलते हैं, जिससे रबर बनता है। ये आपने आँख में देखा होगा कि आँख में देखा होगा, बरगद में देखा होगा आपने कि उसकी जब अपने किसी शाखा को तोड़ते हैं और तोड़ने से एक सफ़ेद से रंग का जो द्रव निकलता है, तो आपने क्या किया, उसकी जो वाहिकाएं वाहिनिकाएं उनको क्षतिग्रस्त किया है तोड़ने से, जिससे वहाँ से वो द्रव निकल रहा है, रस निकल रहा है, जिसको लेटेक्स भी बोलते हैं। और रबर का जो वृक्ष होता है उससे जो इस प्रकार का लेटेक्स निकलता है, सब्सटेंस निकलता है वाइट कलर का, उससे आगे चलकर क्या बनाई जाती है, रबर बनाई जाती है। तो ये है Bleeding या रसस्राव। ओके स्टूडेंट्स, ये सेवन्थ नंबर चैप्टर जो है अपना वाष्पोत्सर्जन, ये भी कंप्लीट होता है। नेक्स्ट वीडियो में अपने अगला चैप्टर एट्थ नंबर पादपों में खनिज पोषण, वेरी इंपॉर्टेंट है वो चैप्टर भी अपने लिए, वो स्टार्ट करेंगे। उम्मीद है कि आप साथ साथ ये वीडियो देखकर अपने नोट्स जो हैं वो प्रिपेयर कर रहे होंगे। देखिए आपको बहुत अच्छा समय मिला है तैयारी के लिए। आपने अगर दो चीज़ें होती हैं, किसी चीज़ को अपने पॉजिटिव सोचते हैं, किसी चीज़ को अपने नेगेटिव सोचें। अगर आप ये नेगेटिव सोचते रहोगे कि स्कूल नहीं लग रहा, क्लासेज नहीं लग रही, जिसके कारण हमारी पढ़ाई नहीं हो रही, तो आप अगर इसी चीज़ को आप पॉजिटिव सोचोगे तो आप ये भी सोच सकते हो कि आपको दूसरे जो पिछले साल वाले स्टूडेंट्स थे उनके मुकाबले ज़्यादा समय मिल रहा है, क्योंकि आप अभी से तैयारी कर रहे हो। अभी तक अपना नेक्स्ट सेशन जो है वो एक मई से स्टार्ट होता है, एक मई से सेवनटीन मई तक, और फिर अपने ब्रेक होते हैं और फिर उसके बाद एक जुलाई से स्कूल वापस से ओपन होते हैं अपने। तो अपने तो अभी तक सेशन एक तरीके से अपना स्टार्ट भी नहीं हुआ और आपके सात आठ चैप्टर जो हैं वो कंप्लीट हो चुके हैं। तो आप थोड़ी-थोड़ी तैयारी अभी से साथ में करते जाएं, प्रॉपर अपने नोट्स प्रिपेयर करते जाएं सभी सब्जेक्ट्स के, तो ये आपके लिए बहुत ही अच्छा है। आप बहुत अच्छा स्कोर करोगे ऐसी मुझे पूरी उम्मीद है। Okay, thank you.